हेलो गाइज वर्टकम वेक टू मैं न्यू ब्लोग और आज के ब्लोग में आपको दिखाने वाला हूँ उपर में जो तीन कमने बनने थे उसके अंदर आज पाइप की फिटिंग हो रही है पानी के पाइप की और वहां पे किचन में सिंग कोंग का काम हो रहा है पूरा इस व देखे यह की आजाने के पाइप की फिटिंग करें है और देखे यह देखे इस कार यह घे पाटा है इसके अंदर से पाइप निकालना जाएगा काफी महनत लग रही है इसे करना गाँ देखिए यह जो दिख रहा है इसमें सिंक लगेगा और फिर टैंकी निकाली जाएगी टोटी लगेगा सिंक के ऊपर इसके लिए यह काम हो रहा है तो गैज देखिए यह किचन के सिंक के लिए पाइप फिटिंग हो गया है और टंकी भी लग गया और यह जो गया खाली दिख रहा है इसके अंदर सिंक लगेगा बस एक टंकी लगके त्यार है हमारा तो गैज यह देखिए यहां जिरी काट जा रहा है यह जिरी इसलिए काट जा रहा है क्योंकि हमाया जो बात हों है तीसरे मंजिर पर उसके अंदर तंकी के पानी की फिटिंग आप मोटर की पानी की फिटिंग नहीं की गई थी इसलिए मोटर की पानी के फिटिंग किया जाएगा अब तो गाइस देखिए जीरी कट गया है हमारा जीरी कटने के बाद यह नीचे भी जमीन में फरस में जीरी काट रहे हैं क्योंकि जो हमाँ बाथ्रूम है इसके अंदर मोटर की पानी की फिटिंग करेंगे फिर और सामने वासस्रेशन भी लगेगा तो इस यह जो जीरी कटि थी उसके अंदर था पाइप निकला यह मोटर का pipe है जो निगाल के इस राष्टर कर यह bathroom है जो किराइदारों के लिए बना रहे हैं उसके अंदर मोटर की pipe के पिटिंग किया गया है टंकी लगी है ये देखिया ये पहले नौल्मर टंकी लगी हुई थी ये मोटर का connection दिया गया है नया और एक और काम हुआ है यह वासु है य। यह क्न ठास और इसके फूरा मतलब खोल के सई से और चालू किया गया इसके अंदर है टंकी बदली गई यह सब काम हुआ है आज में फटीम का पाइप फिटिंग हुई है यह समग और कीचन में भी मैं आपको दिखाओंगा कीचन में भी काम हुआ है किचन में ये देखी है ये कीचन के लिए लाइण गई है पानी की सिंक के पास देखो यह पाइप और यह शिंक वाला टंकी है और इसे सिंक लगएगा यह फिटिंग की गई थे आज जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा मैंने आपको दिखाया किस प्रकार में घर में पानी की फिटिंग हो रही है सब कुछ मैंने इस वीडियो में दिखाया पूरा प्रोसेज पानी की फिटिंग का अगर यह वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक, सेर और मैं आगे भी लाता हूंगा तब तक के लिए टाटा बाई बाई मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में